सो हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Utkarsh Engineers Classes पे। तो जैसा कि हम देख रहे थे, हम Rajasthan state pollution control board के जेई और जे डबल एस ओ के प्रीवियस ईयर के पेपर का सॉल्यूशन कर रहे थे कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए। टॉपिक वाइज हम उसका एनालिसिस कर रहे थे। हम थे आपके ट्रीटमेंट ऑफ रॉ वाटर और ट्रीटमेंट ऑफ वेस्ट वाटर के कुछ क्वेश्चंस के ऊपर। तो काफी सारे लेक्चर्स हम देख चुके थे और अब आते हैं अपन नेक्स्ट सेशन के ऊपर, देखते हैं कि और किस किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं रॉ वाटर और वेस्ट वाटर के ट्रीटमेंट पे। तो स्टार्ट करते हैं आज के सबसे पहले क्वेश्चन से। सबसे पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं और ये है आपका सामने पहला क्वेश्चन। कहा जा रहा है the detention time of tube settler, tube settler का डिटेंशन टाइम कितना होता है, ये पूछा जा रहा था इस क्वेश्चन के अंदर। ये क्वेश्चन जे डबल ई के अंदर 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है आपका। वही प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की हम बात कर रहे हैं कि सर ट्यूब सेटलर का डिटेंशन टाइम कितना होता है। तो ट्यूब सेटलर का डिटेंशन टाइम होता है साढ़े तीन से पांच मिनट के बीच। कितना होता है? ये होता है साढ़े तीन से पांच मिनट के बीच होता है आपका ट्यूब सेटलर का जनरली डिटेंशन टाइम। तो ये रेंज किस में आ रही है? Between thirty minutes to sixty minute नहीं, equal to less than ten minutes, two hours to five hours या ग्रेटर देन फाइव आवर्स। तो बिल्कुल ये ट्यूब सेटलर का जो समय है वो equal to less than ten minutes होता है, क्योंकि तीन से पांच मिनट होता है जनरली उसका टाइम। तीन से पांच मिनट होता है जनरली उसका टाइम। तो हमारा ऑप्शन जो है वो हम किधर चलेंगे, हम ऑप्शन नंबर बी की तरफ चलेंगे, इक्वल टू और less than ten minutes tube settler का डिटेंशन टाइम, जितने देर तक उसके अंदर इंप्योरिटी को रुकना है, उस वेस्ट को रुकना है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है the tolerance limit for inland surface water class C as per the river standards for total coliform organisms in MPN per 100 ml। देखिए क्या क्वेश्चन कहा जा रहा है कि टॉलरेंस लिमिट कितनी परमिसिबल लिमिट है, कितनी टॉलरेबल लिमिट है, कितनी टॉलरेंस लिमिट है किसकी, इनलैंड सरफेस वाटर की, उस वाटर की जिस पर अपन इंप्योरिटी क्या करने वाले हैं, डिस्चार्ज या डिस्पोज करने वाले हैं। पर बोल रखा है sir class C, C class के लिए as per the river standards total coliform microorganisms के उनके लिए टोटल कॉलीफॉर्म माइक्रोऑर्गेनिज्म्स की कंसंट्रेशन कितनी होगी, और ये पूछा जा रहा है एमपीएन पर 100 ml के अंदर, MPN per 100 ml it should be how much, कितनी होने वाली है एमपीएन। तो हमने बोला सर कॉलीफॉर्म जो क्या करते हैं, पैथोजेंस को डिटरमाइन करते हैं और वो एमपीएन मोस्ट प्रोबेबल नंबर के द्वारा कैलकुलेट किए जाते हैं पर 100 ml of sample पर। तो वही कह रहा है कि क्लास सी के लिए तीन, इसमें चार पांच क्लास होती है, ए बी सी डी और ई, है ना। तो उस क्लास सी के लिए कितनी कंसंट्रेशन की टॉलरेबल लिमिट है उन पैथोजेंस की, उन कॉलीफॉर्म्स की वाटर के अंदर। तो मैं आपको तीन क्लास की बताता हूँ। क्लास वन की होती है एक, क्लास वन मतलब क्लास ए की होती है, क्लास बी की होती है और क्लास सी की होती है माइक्रोजम्स की। टॉलरेंस लिमिट कितनी होती है? तो क्लास ए के अंदर 50 से कम होनी चाहिए, मैक्सिमम है ये। मैक्सिमम कंसंट्रेशन जो है वो आपके कॉलीफॉर्म्स की पर 100 ml ऑफ सैंपल में 50 से कम होनी चाहिए। क्लास बी के अंदर सर 500 से कम होनी चाहिए, मैक्सिमम है, इससे कम होनी चाहिए, तब आप उस वेस्ट को उस रिवर में उस क्लास बी वाले वाटर के अंदर आप डिस्पोज कर सकते हो। क्लास सी के अंदर क्या होनी चाहिए आपकी 5000 से कम होनी चाहिए, मैक्सिमम वैल्यू है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है क्लास सी के लिए, तो मैक्सिमम कितने हैं? 5000, उससे कम माइक्रोसोम्स होने चाहिए। तो हमने बोला सर मैक्सिमम कितना है 5000, so option number D is the correct one. Option number D जो है वो आपका करेक्ट है। इस बात का ध्यान रखिएगा कि टॉलरेंस लिमिट अलग अलग क्लासेस के लिए अलग अलग होती है, और यहाँ से क्लास ए, बी और सी तीनों की मैंने लिमिट लिखी है 50 से कम, 500 से कम और 5000 से कम। तो क्लास सी के लिए कितनी होगी? 5000 से कम, मैक्सिमम है 5000, तो option number D is the correct one, यही आपका करेक्ट आंसर है। अब आते हैं अपन नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रखा है क्या कि the exertion of BOD is considered to follow the following order reaction. कहा जा रहा है कि सर बीओडी एक्सर्शन जो होता है वो कौन सी ऑर्डर रिएक्शन होती है। ये क्वेश्चन बहुत कॉमन क्वेश्चन है बीओडी से कि बीओडी एक्सर्शन जो होती है वो कौन सी ऑर्डर की रिएक्शन होती है, first order, second order, third order या फिर आपका जीरो ऑर्डर। ऑर्डर क्या होता है, उसके ऊपर मौजूद पावर को कहते हैं ऑर्डर। कि एक्स की पावर अगर कुछ नहीं है इट मीन्स वो वन है, फर्स्ट ऑर्डर है। एक्स की पावर टू है, एक्स स्क्वायर है, मतलब सेकंड ऑर्डर हो गई, थ्री है तो थर्ड ऑर्डर हो गई। तो इस तरह से बोल रहे हैं कि सर कि जो बीओडी की एक्सर्शन रिएक्शन जो इक्वेशन है, बीओडी की इक्वेशन है, वो कौन सी ऑर्डर रिएक्शन होती है, तो वो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन होती है। कौन सी होती है, तो याद रखनी है कि वो एक फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। ये काफी बार क्वेश्चन हम लोगों से पूछा गया है अलग अलग एग्जामिनेशन के अंदर इस एनवायरमेंट के टॉपिक में और स्पेशली बीओडी में कि बीओडी एक्सर्शन कौन सी रिएक्शन होती है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, जिस पर एक्स की पावर क्या होनी चाहिए वन, वो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन होती है। जब इसका आप क्या करोगे डेरिवेशन देखोगे तो वहां दिखेगा कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है बीओडी। चलिए नेक्स्ट आते हैं अपन, नेक्स्ट देखिएगा, next is the the velocity gradient. क्या कह रहे हैं कि the velocity gradient capital G required for coagulation is computed by relation. कि सर वेलोसिटी ग्रेडियंट जिसको अपन कहते हैं कैपिटल जी, ये रिक्वायर्ड है कोगुलेशन के अंदर, फ्लॉकुलेशन के अंदर, दोनों के अंदर ही इसको कंप्यूट करते हैं किस रिलेशन के द्वारा, किस फॉर्मूले से इसको कंप्यूट या कैलकुलेट किया जाता है। तो सबसे पहली बात तो सर ये वेलोसिटी ग्रेडियंट होता क्या है? वेलोसिटी ग्रेडियंट जो होता है it is the relative velocity between the particles. ये होती है relative velocity, it is the relative velocity between the particles. ये पार्टिकल्स के मध्य की वेलोसिटी होती है और इंटेंसिटी ऑफ मिक्सिंग जो है वो किस पर डिपेंड करती है, इसी वेलोसिटी ग्रेडियंट पर डिपेंड करती है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि इंटेंसिटी ऑफ मिक्सिंग के किस रेट से हमको मिक्स करना है ये किस पर डिपेंड करेगा, इस कैपिटल जी पर डिपेंड करता है। Intensity of mixing is depends on G, जिसको बोलते हैं टेम्पोरल मीन वेलोसिटी भी बोलते हैं। टेम्पोरल, इसका नाम एक और है मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट, ये भी इसको कहते हैं टेम्पोरल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट या वेलोसिटी ग्रेडियंट पर डिपेंड करती है, इसको बोलते हैं कैपिटल जी। क्या एग्जैक्ट फॉर्मूला होगा, इस पर न्यूमेरिकल भी पूछा जाता है, इसकी यूनिट भी पूछी जाती है और इसकी रेंज भी पूछी जाती है। तीन चार तरह के क्वेश्चंस यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। तो हमने कहा sir temporal mean velocity gradient या वेलोसिटी ग्रेडियंट का फॉर्मूला होता है G is equal to P under root mu V. क्या होता है, G is equal to P under root mu V. कौन सा ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर, कौन सा ऑप्शन इससे मैच कर रहा है? Option number C, P under root mu V. बिल्कुल ऑप्शन नंबर आपका सी यहाँ पर मैच कर रहा है। तो किस रिलेशनशिप से कैलकुलेट करते हैं, इससे। इसकी यूनिट जो होती है वो क्या होती है, ये भी आपको याद रखनी है कि सर इसकी यूनिट जो होती है जी की वो क्या होती है, पर सेकंड। पर सेकंड इसी को अपन लिख सकते हैं सेकंड इनवर्स, और ये इसी को अपन लिख सकते हैं वन अपॉन में सेकंड। ये सभी इसी की यूनिट है। पर सेकंड बोल दो, सेकंड इनवर्स बोल दो, वन अपॉन में सेकंड बोल दो, ये टेम्पोरल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट या वेलोसिटी ग्रेडियंट की यूनिट होती है। रेंज पूछता है आपसे लोगों से कि सर रेंज कितनी होगी जी की, तो टेन टू सेवेंटी कितनी होती है रेंज अगर पूछे जी की तो ten to seventy five, ten to seventy five per second, ये टेन टू सेवेंटी फाइव होती है पर सेकेंड। क्लियर हो गई बात? चलिए, तो ये तो था आपका जी के बारे में, टेम्पोरल मीन वेलोसिटी ग्रेडियंट के बारे में। अब आते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, in order to form a treatment scheme a student rearrange the following units, rearrange the following units of the biological waste water treatment plant in a sequence. कहा जा रहा है क्वेश्चन के अंदर, पहले क्वेश्चन देखिए, in order to form a treatment scheme, एक ट्रीटमेंट स्कीम, एक ट्रीटमेंट प्लांट जो है अपने को डिजाइन करना है, तो स्टूडेंट्स रीअरेंज करेंगे इन कुछ यूनिट्स को जो आपको यहाँ पर दिख रही है, तो उसका उन बायोलॉजिकल वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के लिए क्या उसका करेक्ट सीक्वेंस होगा, सबसे पहले कौन सी यूनिट आएगी, फिर कौन सी आएगी और फाइनली कौन सी आएगी, तो उसका क्या करेक्ट सीक्वेंस होगा, सबसे पहले यूनिट कौन सी होगी, उसके बाद में कौन कौन सी यूनिट्स अपन प्लेस करेंगे एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के अंदर। देखिएगा, यहां पर हमें क्या रखा है सर, एक है सेकेंडरी सेटलिंग टैंक, एक ग्रिड चैम्बर, एक एरिशन टैंक और एक इक्वलाइजेशन टैंक। तो सबसे पहले कौन सा होगा और सबसे एंड में कौन सा होगा ये आपको बताना है। बताइएगा correct logical sequence, correct sequence का होगा सर। सबसे पहले और सबसे बाद में अगर बात करें वेस्ट वाटर की तो सबसे पहले और सबसे बाद में इन सीक्वेंस में से सेलेक्ट करो और बताओ कि मोस्ट एक्यूरेट आंसर जो है वो कौन सा होगा। मोस्ट एक्यूरेट आंसर जो है वो कौन सा होगा। सबसे पहले तो होता है सर स्क्रीनिंग, स्क्रीनिंग तो है ही नहीं, तो क्या आएगा ग्रिड चैम्बर, तो वन नंबर पे आ जाएगा ग्रिड चैम्बर, है ना, इधर लिख देते हैं वन नंबर पे आ जाएगा आपका ग्रिड चैम्बर। ग्रिड चैम्बर के बाद क्या होता है पीएसटी, ग्रिड चैम्बर क्या होता है पीएसटी, और पीएसटी और ग्रिड चैम्बर के बीच में होता है स्किमिंग टैंक और इक्वलाइजेशन टैंक, ठीक है, इक्वलाइजेशन टैंक, तो ये होगा सेकंड नंबर पे इक्वलाइजेशन टैंक। उसके बाद होता है sir secondary treatment, primary treatment, फिर होता है सेकेंडरी ट्रीटमेंट। तो सेकेंडरी ट्रीटमेंट के अंदर अपन क्या कर सकते हैं, अगर हम एरेटर्स का यूज कर सकते हैं एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस के अंदर, तो फिर यहां पर आने वाला है एरिएशन टैंक और फाइनली आएगा सेकेंडरी ट्रीटमेंट जो लास्ट ट्रीटमेंट है इसके अकॉर्डिंग सेकेंडरी सेटलिंग टैंक है, क्योंकि सेकेंडरी ट्रीटमेंट के बाद सेकेंडरी सेटलिंग टैंक आता है। एरेटर्स यूज किए जाते हैं किसके अंदर, सेकेंडरी ट्रीटमेंट में, टू डिग्री ट्रीटमेंट में, इसको बोलते हैं सेकेंडरी ट्रीटमेंट में। और वहां से जो स्लज होती है फिर वो कहाँ जाती है, सेकेंडरी सेटलिंग टैंक एसएसटी में जाती है। वहां से स्लज यदि आपकी सही है तो उसको स्लज थिकनेस से स्लज डाइजेस्टर से पास किया जाएगा, फिर स्लज ऑन ड्राइंग बेड और वहां से उसको डिस्पोज कर दिया जाएगा। पर यदि सेकेंडरी सेटलिंग टैंक से जो प्राप्त आपकी स्लज है वो डिस्पोज करने लायक नहीं है तो क्या करना होगा, उसका थर्ड डिग्री केमिकल ट्रीटमेंट करना होगा और फिर उसको डिस्पोज करना होगा। तो इसमें सीक्वेंस क्या बैठा आपका, वन पे B D C A, B D C A option number C, B D C A ये हो गया ऑप्शन नंबर आपका सी। क्लियर हो गया। चलिए तो लास्ट में तो सेकेंडरी सेटलिंग टैंक आना ही है, बिल्कुल लास्ट में वो रहेगा, और सबसे पहले आपका ग्रिड चैम्बर आना है, तो बी स्टार्टिंग में, ए बाद में, तो वैसे भी आप देख सकते थे बहुत ज्यादा इसमें उलझने की जरूरत है नहीं। तो सबसे पहले आपका स्क्रीनिंग और ग्रिड चैम्बर और आखिरी में आपका कौन सा सेकेंडरी सेटलिंग टैंक, तो वो लास्ट में अगर रखते तो वहां से भी आपका आंसर आ चुका होता। चलिए फिर आते हैं अपन अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका UASB process. UASB process is classified as. UASB process क्या है सर? पहली बात तो सर ये यूएएसबी प्रोसेस जो है ये क्या है, इसकी क्या फुल फॉर्म होती है? ये होता है upflow anaerobic sludge blanket reactor होते हैं। ये upflow anaerobic sludge blanket reactor होते हैं। तो सबसे पहले इसका फुल फॉर्म लिखते हैं यूएएसबी, आर होता है पूरा, तो ये होता है upflow, upflow anaerobic sludge blanket reactor. Upflow anaerobic sludge blanket reactor होता है, इसको बोलते हैं यूएएसबीआर। एनारोबिक होगा बिल्कुल। और ये टैंक जो होता है इसके अंदर वेस्ट आपका आता है। एक रफ डायग्राम मैं आपको बना के बताता हूँ किस तरह का ये टैंक होता है। एनारोबिक के ऊपर से टैंक ये क्लोज रहता है, यहाँ से आपकी सीवेज इसमें फ्लो करती है, इन पाइप्स के थ्रू यहाँ पर आती है। यहाँ पर गैस के डोम लगे होते हैं जहाँ पे आपकी गैसेस एग्जिट होती है। एनारोबिक कंडीशन है तो एसिड गैसेस और अल्कोहल बनना तो एक मामूली सी बात है, वो तो आपका बनेगा ही बनेगा। तो इसमें कोई भी मीडियम, कोई भी लेयर नहीं होती जिसके ऊपर इंप्योरिटी रुके। तो ये कैसा होगा? Attach, suspended, fix film, stationary growth process. तो कैसा होगा ये? सस्पेंडेड ग्रोथ प्रोसेस। ये कैसा होता है? सस्पेंडेड ग्रोथ प्रोसेस होता है। Upflow anaerobic sludge blanket is suspended growth process. तो इसका अगर पूरा नाम लिखें तो कैसा सिस्टम होगा ये? ये anaerobic, anaerobic suspended growth system, anaerobic suspended growth system होता है। क्लियर हो गई बात कि किस तरह का सिस्टम होगा यूएएसबीआर। ये स्लज को डाइजेस्ट करने के लिए एक तरह का सेकेंडरी ट्रीटमेंट होता है, है ना। तो इसको अंदर इसको यूज कर सकते हैं UASBR, upflow anaerobic sludge blanket reactor का। यहां तक बातें क्लियर हो गई सभी को। ये सस्पेंडेड ग्रोथ सिस्टम होता है। अब आते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। देखिए टाइप ऑफ सेटलिंग पे type three settling refers to. तो इससे प्रीवियस लेक्चर अगर आपने देखे, जिन भी स्टूडेंट्स ने ये इससे प्रीवियस लेक्चर देख रहे हैं उनके लिए तो क्वेश्चन बिल्कुल आसान है। वहां पर भी इस तरह का क्वेश्चन पूछा गया था कि सेडिमेंटेशन टैंक में किस तरह की सेटलिंग होगी, तो वहां पर मैंने आपको चारों टाइप की सेटलिंग बताई थी, टाइप वन, टाइप टू, टाइप थ्री। जिन स्टूडेंट्स ने लेक्चर नहीं देखे हैं तो बिल्कुल Utkarsh Engineers Classes का जो आपका यूट्यूब चैनल है जहां पर आप ये वीडियो लेक्चर देख रहे हैं, वहां पर प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहां पर Rajasthan state pollution control board की प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां पर हमारा वो वीडियो आपके हैं Previous Year Questions के, इससे जस्ट पहले वाला वीडियो आप देखिएगा, वहां पर इसके बारे में डिस्कशन कर रखी है, type one, type two, type three settling, ठीक है। तो टाइप थ्री सेटलिंग जो होती है वो क्या होती है, कौन सी होगी? <clears throat> तो हमने कहा सर सबसे पहला डिस्क्रीट सेटलिंग, इसको बोलते हैं टाइप वन, ये टाइप वन सेटलिंग है। नेक्स्ट फ्लॉकुलेंट सेटलिंग, ये टाइप टू सेटलिंग है। हिंडर्ड सेटलिंग, इसको बोलते हैं टाइप थ्री सेटलिंग, और कंप्रेस सेटलिंग या जोन सेटलिंग, इसको बोलते हैं टाइप फोर सेटलिंग। तो कौन सा पूछ रहा है, टाइप थ्री सेटलिंग कौन सा होगा? तो टाइप थ्री सेटलिंग कौन सी, हिंडर्ड सेटलिंग, बिल्कुल। तो टाइप थ्री सेटलिंग कौन सी होगी, hindered settling. So option number A is the correct कि टाइप थ्री सेटलिंग कौन सी है सर, हिंडर्ड सेटलिंग हमारी होती है। चलिए ये सेटलिंग सारी ऑब्जर्व होती है वेस्ट वाटर के अंदर, रॉ वाटर के अंदर नहीं होती, क्योंकि वेस्ट वाटर के अंदर कंसंट्रेशन ऑफ सस्पेंडेड इंप्योरिटीज क्या होते हैं, लार्ज अमाउंट में होते हैं। तो सर फिर रॉ वाटर में कौन सी सेटलिंग होगी, तो वहां पर हमेशा टाइप वन सेटलिंग मिलेगी, इसका नाम है डिस्क्रीट सेटलिंग। केवल टाइप वन सेटलिंग मिलेगी, इसको बोलते हैं डिस्क्रीट सेटलिंग। क्यों? क्योंकि वहां पर स्टोक्स लॉ एप्लीकेबल होता है। क्यों? क्योंकि वहां पर स्टोक्स लॉ आपका एप्लीकेबल है, इसलिए वहां पर केवल और केवल कौन सी सेटलिंग देखने को मिलेगी, डिस्क्रीट सेटलिंग देखने को मिलेगी। चलिए फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है the average daily per capita contribution of BOD five days using for the estimation of population equivalent. ठीक है, क्या कहा जा रहा है कि average daily per capita contribution जो होता है फाइव डेज बीओडी का, किसके लिए एस्टिमेट करने के लिए, पॉपुलेशन इक्विवेलेंट पीई कैलकुलेट करना है, पॉपुलेशन इक्विवेलेंट कहते हैं। तो उसके लिए कितना अज्यूम किया जाता है एवरेज फाइव डेज बीओडी, है ना, डोमेस्टिक बीओडी जो है पर कैपिटा कितना कंज्यूम किया जाता है, कितना अज्यूम किया जाता है न्यूमेरिकल करने के लिए। तो पहला तो सर पॉपुलेशन इक्विवेलेंट क्या होता है, पॉपुलेशन इक्विवेलेंट का मतलब होता है कि सर ये स्ट्रेंथ ऑफ इंडस्ट्रियल सीवेज को बताता है। किसको बताता है? ये बताता है आपका strength, strength of industrial sewage, industrial sewage, industrial sewage की स्ट्रेंथ को रिप्रेजेंट करता है व्हाट, ये आपका पॉपुलेशन इक्विवेलेंट। सर अगर इस पर न्यूमेरिकल आता है या इसका फॉर्मूला पूछा जाता है, क्योंकि टॉपिक आ गया इसका मतलब कुछ ना कुछ इसके ऊपर से क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि ये पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने इस टॉपिक को चूज किया है, इसका मतलब यहाँ से क्वेश्चन बनना आपका हो सकता है, प्रोबेबिलिटी है कि क्वेश्चन बने। तो पॉपुलेशन इक्विवेलेंट कैसे निकाला जाता है या क्या इसका फॉर्मूला होता है, तो five days of industrial BOD divide by five days of domestic BOD, BOD five days of industrial BOD divided by BOD five days of domestic BOD, domestic BOD, इनका रेशो ही क्या कहलाता है, पॉपुलेशन इक्विवेलेंट कहलाता है। इसका जो रेशो है वही क्या कहलाता है सर, पॉपुलेशन इक्विवेलेंट कहलाता है। तो सर कह रहे हैं कि सर वो फाइव डेज, यही क्वेश्चन पूछ रहा है, फाइव डेज डोमेस्टिक बीओडी कितना अज्यूम करते हैं during the calculation of population equivalent. ठीक है, during the calculation of population equivalent के फाइव डेज बीओडी कितना अज्यूम किया जाता है कैलकुलेशन के अंदर। तो हम कहें जनरली वो पचास से साठ ग्राम होता है, फिफ्टी टू सेवेंटी होता है ग्राम्स होता है पर कैपिटा, है ना।
ये होता है 50 टू 70 ग्राम्स, ये जनरल उसकी रेंज होती है। और इस रेंज के अंदर हमारी कौन सी वैल्यू फिट हो रही है, तो सर इसके अंदर हो रही है 60 ग्राम्स, इसमें हो रही है 60 ग्राम्स। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि average 5 days domestic BOD is 60 60 grams होता है। क्लियर हो गई यहाँ तक? चलिए, तो इसको ध्यान रखिएगा, इस तरह के इस टॉपिक पर अगर क्वेश्चन पूछा गया तो हमेशा यही नहीं, जहां जब भी आप क्वेश्चन कर रहे हो प्रीवियस ईयर टॉपिक को पकड़िए, उस टॉपिक को पूरा पढ़ दीजिए, क्योंकि उस पर चांसेस हैं कि आने वाले एग्जामिनेशन के अंदर वहां से कुछ ना कुछ क्वेश्चंस बन जाए, तो वो हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। ठीक है, चलिए फिर आते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है आपका कि sir mud ball, mud ball ये अलग है, mud ball are dash formed due to, formed due to poor operations of, कि मड बॉल जो है वो फॉर्म होती है और वो मड बॉल जो है वो फॉर्म होती है वो पुअर ऑपरेशंस ऑफ किस ट्रीटमेंट यूनिट में वो हमारी मड बॉल का फॉर्मेशन होता है। सर इनमें से किस ट्रीटमेंट यूनिट में उस मड बॉल का फॉर्मेशन होता है? क्या वो ट्रिकलिंग फिल्टर के अंदर, क्या वो रैपिड सैंड फिल्टर के अंदर, क्या वो एरोबिक फिल्टर के अंदर, एनारोबिक, और क्या ये स्लो सैंड फिल्टर में पाई जाती है? तो हमने कहा सर ये जो मड बॉल है, ऐसी ही दो तीन समस्याएं और देखने को मिलती है आपको रैपिड सैंड फिल्टर के अंदर, क्योंकि पार्टिकल की साइज जो होती है, मीडियम की साइज बड़ी होती है, तो इंप्योरिटी अंदर तक घुसती है, तो वहां पर air binding, mud ball formation और क्रैकिंग ऑफ फिल्टर, ये तीन प्रॉब्लम होती है रैपिड सैंड फिल्टर में। तो क्या आंसर होगा इसका? Rapid sand filter. Rapid sand filter की यह ट्रबल्स होती है, कौन कौन सी होती है? तो एक तो होती है सर एयर बाइंडिंग, एक होती है एयर बाइंडिंग, सेकंड होती है आपकी ये जो आपने लिखा है मड बॉल फॉर्मेशन, क्वेश्चन पूछा गया है मड बॉल फॉर्मेशन, और तीसरी होती है आपकी cracking of filter, cracking of filter. ये तीनों ऑपरेशनल ट्रबल ये देखने को मिलती है आपको रैपिड सैंड फिल्टर में। मड बॉल फॉर्मेशन क्या होता है कि सर वो टैंक ऊपर से ओपन होते हैं और वाटर के जब फ्लो होता है उस दौरान उसके साथ आपके मड के पार्टिकल्स भी एंटर करते हैं और धीरे धीरे वो मड के पार्टिकल्स, धीरे धीरे वो मड के पार्टिकल्स उस फिल्टर मीडिया के मटेरियल के अंदर क्या हो जाते हैं सर, रुक जाते हैं। धीरे धीरे वो मड के पार्टिकल फिल्टर मीडिया के अंदर रुक जाते हैं और एक बॉल का फॉर्मेशन करते हैं, एक बॉल का निर्माण करते हैं। उस बॉल को ही हम कह रहे हैं sir mud ball, mud ball. और ये एक ऑपरेशनल ट्रबल है, ये एक परेशानी है क्योंकि मड बॉल जब बन जाएगी तो रेट ऑफ फिल्ट्रेशन जो है वो आपका रिड्यूस हो जाएगा, तो ये एफिशिएंसी ऑफ फिल्टर को घटा देगा। इसके कारण से क्या होता है सर, रेट ऑफ फिल्ट्रेशन घट जाता है, जिससे एफिशिएंसी जो है उस फिल्टर की क्या हो जाती है सर, रिड्यूस हो जाती है। बात क्लियर हुई? तो ये तीन ट्रबल्स होती हैं जो कहां पर देखने को मिलती हैं आपके इस रैपिड सैंड फिल्टर के अंदर। <clears throat> चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट अपन कह रहे हैं कि sir the maximum and minimum flows of sewage are of great concern in the design of, कि सर उस सीवेज का क्या कहा जा रहा है कि उस सीवेज का मैक्सिमम और मिनिमम फ्लो, कि वो फ्लो मैक्सिमम और मिनिमम जो फ्लक्चुएशंस है उस सीवेज के अंदर, वो ग्रेट कंसर्न, वो किसके अंदर सबसे ज्यादा देखने को मिलती है या किसमें अपने को सबसे ज्यादा ध्यान रखना है, वो कहाँ देखने को मिलना है अपने को, वो आपको याद रखना है सेकेंडरी सेटलिंग टैंक के अंदर। सेकेंडरी सेटलिंग टैंक के अंदर, क्योंकि वहां पर कैसा होने वाला है आपका बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट होने वाला है, तो वो जनरली सेडिमेंटेशन टैंक में देखने को मिलती है ग्रेट कंसर्न। अगर तेजी से फ्लो आ रहा है या फ्लो कम आ रहा है तो शॉक लोडिंग जो होती है वो कहाँ ऑब्जर्व होती है आपकी सेटलिंग टैंक के अंदर, वो कहाँ पर होती है आपकी सेटलिंग टैंक के अंदर आपको शो होती है। तो सेटलिंग टैंक के अंदर अपन को क्या होता है, इस तरह की दिक्कत अपने को देखने को मिलती है। चलिए, तो ये था आप सभी लोगों के लिए। इसमें मैं अगर आपको एक इंफॉर्मेशन देना चाह रहा हूं यहाँ पर कि उत्कर्ष परिवार की तरफ से, उत्कर्ष क्लासेस की तरफ से आप सभी स्टूडेंट्स के लिए 10 से 15 नवंबर के बीच में एक महादिवाली धमाका है, जिसके अंदर आपको सभी कोर्सेज के ऊपर 90% ऑफ मिल रहा है। तो जो भी स्टूडेंट्स कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं वो बिल्कुल उन सभी का welcome है उत्कर्ष क्लासेस की तरफ से। इस 10 से 15 नवंबर के बीच में आप उन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हो। 90% ऑफ तो है ही, साथ में एक एडवांटेज और आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि फ्री टेस्ट सीरीज आपके लिए है। तो जो भी कोर्स आप परचेस करते हैं उसके रिगार्डिंग टेस्ट सीरीज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी, उसके लिए कोई भी अलग से आपको पेमेंट नहीं करना है। और साथ ही साथ कि 6 मंथ्स की आपको एक्सटेंडेड वैलिडिटी भी मिलने वाली है। यदि सपोज करिए कि आपका कोर्स एक साल का है तो आपको एक साल और 6 महीना आपको एडिशनल मिलेगा, ये एक्सटेंडेड वारंटी होगी सभी कोर्सेज के ऊपर। तो ये केवल अपॉर्चुनिटी इन केवल इन 5-6 दिनों में है, इसी के अंदर आप उसको ग्रैब करना है। तो बिल्कुल आप उत्कर्ष एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर से, और वहां पर आप अपना कोर्स सेलेक्ट करके पेमेंट करके आपके, आपके लाइब्रेरी के अंदर वो कोर्स आपका ऐड हो जाएगा और उस ड्यूरेशन के दौरान आप उस कभी भी कोर्स को देख सकते हो। ठीक है, तो दीजिए अपनी सफलता को एक और उड़ान उत्कर्ष क्लासेस के साथ में। तो एक स्पेशल इंफॉर्मेशन ये स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए है जो Rajasthan state pollution control board की तैयारी करना चाह रहे हैं, उनके लिए एक और इंफॉर्मेशन है कि Rajasthan state pollution control board J double E और जेएसओ के दोनों कोर्सेज जो कि उत्कर्ष एप्लीकेशन पर आपके अवेलेबल है। पहले दिवाली से पहले इसकी फीस जो थी, एक्चुअल फीस तो 3000 है, उसके समय फीस जो थी 2000 थी। अब ये फीस केवल 1500 रुपीज है, 1500 रुपए में आपको कोर्स मिलने वाला है। उसके साथ प्लस एक एडवांटेज आपको फ्री टेस्ट सीरीज में मिलेगी।
Free test series भी आपको इसी कोर्स के अंदर इंक्लूडेड है, इसके लिए आपको अलग से पेमेंट करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि अभी भी समय हमारे पास है, हम अगर चाहते हैं कि कुछ करना तो बिल्कुल आप उसको क्रैक कर सकते हो। तो अभी भी आपके लोगों का समय है, तो डाउनलोड करिए Utkarsh application Google Play Store पर जाकर, वहां से उस ऐप को, उस कोर्स को आप परचेस करिए। इसमें पार्ट ए पूरा आपको लाइव पढ़ाया जाएगा, सारे लाइव कोर्सेज है, लेक्चर्स हैं उसके अंदर। पर जब आप अगर थोड़ा सा लेट हो गए तो जितने लेक्चर्स हो चुके हैं वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेंगे और आगे आने वाले लेक्चर आपको लाइव मिलेंगे। पार्ट बी जो है आपका नॉन टेक का पार्ट, जिसमें रीजनिंग, हिस्ट्री, आपका art and culture, literature, maths, current affair, वो सब कुछ रिकॉर्डेड फॉर्म के अंदर आपको अवेलेबल रहेगा। कंप्लीट कवरेज होगा सिलेबस का, जो भी टॉपिक्स है वो सब कुछ आपको पढ़ाए जाएंगे। यहाँ पर पैनल पीडीएफ आपको दी जाएगी, यहाँ पर आपको नोट्स बनाने के लिए अब समय नहीं है तो बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर पैनल पीडीएफ आप लोगों के लिए अवेलेबल है, वहां से उस पैनल पीडीएफ से आप उस नोट्स को पढ़ सकते हो। और साथ ही साथ में वीडियो को डाउनलोड करने की फैसिलिटी भी उस ऐप के अंदर अवेलेबल है। तो जो भी स्टूडेंट्स नेट के इशू से वीडियो डाउनलोड नहीं देख पाते तो उनको वाईफाई से कनेक्ट करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं और बाद में जब भी उनको फ्री टाइम मिले उस दौरान उसको देख सकते हैं। इन सभी इंफॉर्मेशन के बाद भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो बिल्कुल ये हेल्पलाइन नंबर है nine double seven double three double six eight seven one, यहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं और आपके समस्याओं का समाधान यहाँ पर हो जाएगा। तो आप सभी को उत्कर्ष परिवार की तरफ से एक बार फिर से दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। Thank you and bye bye.